अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to top smarties drama serial Sukoon, जो काफ़ी बोर चल रहा था, लेकिन अब इतना इंटरेस्टिंग हो गया कि देखने का बहुत मज़ा आने लगा है। गुड़िया जो एक्सीडेंट के बाद हॉस्पिटल पहुंच जाती है और फिर हमदान भी फ़ौरन ही पहुंच जाता है। हमदान अपने अल्फाज पर बहुत शर्मिंदा है कि उसकी वजह से गुड़िया इस हाल पर पहुंची, लेकिन फिर भी हमदान रात तो हॉस्पिटल में नहीं रुक सकता क्योंकि ऐना घर में अकेली थी और वो डर भी जाती है, इसीलिए तो वो रात को घर आ जाता है। आकर घर ही सो गया। तो यहाँ पर नताशा के वालदैन अब शानसे के वालदैन को बातें सुनाते हुए कहने लगे, ये कैसे लड़के से आपने अपनी बेटी का रिश्ता तय किया है, इतनी मुश्किल घड़ी में भी वो उसके साथ ही नहीं। अब शानसे के वालदैन शर्मिंदा हो जाते हैं क्योंकि वो क्या बताएं कि हमदान तो उनसे रिश्ता नाता तोड़ चुका है। दूसरी तरफ अब नताशा ने भी बहुत ही ज़बरदस्त गेम खेली। वो जो किसी और को चाहती थी, किसी और से मोहब्बत करती थी, भला वो रज़ा की कैसे हो सकती थी। रज़ा को तो उसने धोखा ही देना था, जैसे रज़ा हमेशा लोगों को देता आया है। इस तरह से रज़ा को जो बाहर जाना था, बहन हॉस्पिटल में थी, लेकिन रज़ा को कोई परवाह नहीं क्योंकि उसने कभी अपने अलावा किसी के बारे में सोचा ही नहीं। नताशा को बाय कहने के बाद वो एयरपोर्ट चला जाता है। थोड़ी ही देर के बाद नताशा हैरानगी के आलम में अपने वालदैन को बताती है, रज़ा जेल में है, पुलिस ने उसे अरेस्ट कर लिया एयरपोर्ट से मनी लॉन्ड्रिंग के केस में। अब तो माँ बाप के पैरों तले से ज़मीन खिसक जाती है कि ये कैसे इंसान से हमने अपनी बेटी का रिश्ता जोड़ लिया। दूसरी तरफ रज़ा जो जेल की सलाहों के पीछे है, वहाँ पर चीख रहा है, चिल्ला रहा है, तुम लोग जानते नहीं मेरे बाप को, एक एक को देख लेगा वो आकर। तो ऐसे में पुलिस इंस्पेक्टर भी उसके पास आकर बैठता है और कहने लगा, किसके लिए काम करते हो, बताओ मुझे। तो रज़ा खामोश हो जाता है। तभी वो कहने लगा, जब तक हमसे तामुन नहीं करोगे हम असल बात तक नहीं पहुंच पाएंगे, तुम्हें हमें सब बताना ही होगा। इतने में अमजद साहिब भी हमदान के साथ पुलिस स्टेशन आ जाते हैं। यहाँ आकर अमजद साहिब को जब सारी बात का इल्म हुआ तो फिर रज़ा से पूछने लगे, बताओ बताओ वो बैग तुम्हें किसने दिया था, जब तक तुम बताओगे नहीं मैं तुम्हें यहाँ से नहीं निकलवा पाऊंगा। तो रज़ा बता देता है, वो बैग मुझे नताशा ने दिया था। अब तो अमजद साहिब को बहुत गुस्सा आया, फ़ौरन ही नताशा के घर पहुंच जाते हैं। तो उसके माँ बाप से दो टोक बात करने लगे कि रज़ा जो जेल की सलाहों के पीछे है आपकी बेटी की वजह से। तो यहाँ पर माँ बाप को गुस्सा आ गया, आप इल्ज़ाम लगा रहे हैं हमारी बेटी पर। नताशा पास सोफे पर बैठी सारी सिचुएशन को खूब अच्छे से एंजॉय कर रही थी क्योंकि वो समझ चुकी है कि अब तो ये रिश्ता टूट ही जाएगा और अब फिर बाप को कोई एतराज़ नहीं उसकी पसंद के लड़के से रिश्ता करने में, और वो यही सब तो चाहती थी। और हम रज़ा को बुरे अंजाम में देखना चाहते थे जो कि नताशा की वजह से हमें देखने को मिला। आगे चलकर तो रज़ा और अमजद साहिब का और भी बुरा अंजाम होने वाला है क्योंकि नताशा का बाप जो अमजद साहिब को सपोर्ट करता है बिजनेस में, उसमें शेयर्स रखता है, वो अपने सारे शेयर्स निकाल लेगा, अपनी सपोर्ट ख़त्म कर देगा। तो फिर अमजद साहिब और रज़ा सभी तो आ जाएंगे सड़कों पर, और यही सब तो हम देखना चाहते हैं क्योंकि ऐना के साथ भी तो इन्होंने बहुत बुरा किया। महमूद साहिब बेटी के गम को समझने लगे हैं, तभी तो आयमा अब अकेडमी जाना भी शुरू हो गई। लेकिन उस्मान आयमा को इतनी पुरसकून ज़िंदगी गुजारते नहीं देख सकता है, इसलिए तो फ़ौरन ही उसकी एकेडमी पर पहुंच जाता है। वो जब वापस आ रही थी तो ज़बरदस्ती उसका रास्ता रोक कर कहने लगा, सुलहनामे पर साइन करो और चलो मेरे साथ, मैं तुम्हारा शौहर हूँ। लेकिन अब आयमा किसी से नहीं डरती, क्योंकि जब बाप का साथ साथ हो तो फिर बाप तो बहुत बड़ी ढाल हुआ करते हैं औलाद के लिए। इसीलिए तो आयमा कह देती है, उस जहन्नुम में अब मैं कभी नहीं जाऊंगी, सोचना भी मत कि मैं वहाँ पर आऊँगी। दूर खड़े महमूद साहिब ये सब कुछ सुन रहे थे, देख रहे थे और वो अब उस्मान को बुरी तरह से धुतकारते हुए यहाँ से निकाल ही देंगे, क्योंकि अब वो अपनी बेटी का साथ देंगे। तो फ्रेंड्स, आने वाली एपिसोड तो बहुत इंटरेस्टिंग है। आपको इस एपिसोड का छोटा सा review पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। मज़ीद वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अल्लाह हाफिज़।